allahabad University की तरफ से आप लोग के लिए गुड न्यूज़ है। allahabad University के जो काउंसलिंग के में प्रोफाइल फिलिंग की लास्ट डेट थी वो इंक्रीज कर दी गई है और चॉइस फिलिंग की डेट भी रिलीज कर दी गई है। तो जानते हैं इनके बारे में कि चॉइस फिलिंग की डेट कब से कब तक है, प्रोफाइल कंप्लीट करने की लास्ट डेट क्या है और कितनी फी लगेगी कोर्स वाइज और कैटेगरी वाइज। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं इन तीन टॉपिक के बारे में। Hello everyone, welcome to Sparkup Classes, this is Suman Yadav. Allahabad University, allahabad University बहुत मानी जानी यूनिवर्सिटी है और उसके जो काउंसलिंग थी उसकी लास्ट डेट पहले ही ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन अब वो एक्सटेंड कर दी गई है। लास्ट डेट एक्सटेंड करके 5 अगस्त कर दी गई है। 5 अगस्त तक आप अपनी प्रोफाइल फिलिंग कर सकते हो, यानी कि बेसिक रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। देखो, कोई भी यूनिवर्सिटी अगर उसकी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है तो उसका बेसिक रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, वरना आगे की प्रोसेस आप नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो allahabad University ने अपना बेसिक रजिस्ट्रेशन एक्सटेंड करके 5 अगस्त तक कर दिया है। 5 अगस्त तक उसकी लास्ट डेट है। अगर आप 5 अगस्त तक फिल नहीं करते हो तो फिर आप इसकी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। ठीक है, दूसरी बड़ी खबर ये है कि allahabad University ने काउंसलिंग की जो रजिस्ट्रेशन था उसको तो एक्सटेंड किया ही किया और साथ ही साथ जो चॉइस फिलिंग और फी पेमेंट का ऑप्शन है वो भी ओपन कर दिया। अभी तक वो ऑप्शन ओपन नहीं था, लेकिन अब ओपन कर दिया गया है। अब आप अपने मनपसंद का कोर्स चुन सकते हो, कॉलेज चुन सकते हो, ठीक है, और लास्ट में क्या कर सकते हो, फी पेमेंट कर सकते हो। ओके, अभी प्रेफरेंस लिस्ट भरने का ऑप्शन नहीं आएगा। प्रेफरेंस लिस्ट भरने का ऑप्शन क्यों नहीं आएगा अभी मैं थोड़ी देर में बताऊंगी। फिलहाल हम लोग फी की बात कर लेते हैं। जो फी लगती है वो एक कोर्स के लिए जनरल कैंडिडेट, ओबीसी कैंडिडेट और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 300 रुपए लगती है। ठीक है, एक से ज्यादा लोगे, जैसे कि दो कोर्स लिया तो तीन तीन छह सौ, फिर एक और कोर्स लोगे तो 900, ऐसे करके फी इसमें लगती है। ठीक है, वंस अगेन जो आप कोर्स चूज करोगे, जैसे कि मान लो आपने B A L L B choose किया और फिर आपने बी ए ऑनर्स चूज किया, तो आपने दो कोर्स चूज कर लिए, तो दो कोर्स के आपको 600 रुपए देने पड़ेंगे, तीन तीन सौ के हिसाब से। ठीक है, जनरल को भी, ईडब्ल्यूएस को भी, ओबीसी को भी। नेक्स्ट जो S C S T P W D है उनके एक कोर्स के लिए 150 रुपए लगेंगे, वन फिफ्टी रुपीज। ठीक है, सो एक से ज्यादा लोगे तो अगेन वो डबल हो जाएगा, 300 हो जाएगा। फिर एक और लोगे तो 450 हो जाएगा। ऐसे ऐसे करके आपको कोर्स चूज करने का ऑप्शन आएगा और उस तरह से आपको पेमेंट करनी होगी। ठीक है, नेक्स्ट बात ये करते हैं, प्रेफरेंस लिस्ट इन्होंने क्यों नहीं दी और ये देगा भी नहीं। ठीक है, तो इसका क्या मतलब है कि आप allahabad University में अपने पसंद का कॉलेज नहीं ले सकते? ऐसी बात नहीं है। मैं समझाती हूँ प्रेफरेंस लिस्ट क्यों नहीं जारी की गई है।
हर यूनिवर्सिटी का बच्चों अपना अलग अलग नियम होता है। allahabad University का क्या है ना, वो लोग क्या करते हैं, पहले रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं, देख लेते हैं कि हमारे में कितने बच्चों ने रजिस्टर किया है, उस हिसाब से वो अपनी कट ऑफ लॉन्च कर देते हैं। और कट ऑफ लॉन्च करने के बाद जो उस कट ऑफ तक आते हैं बच्चे वो पार्टिसिपेट करेंगे, और जिनका कट ऑफ मार्क्स से भी कम मार्क्स है वो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे फर्दर, वो वहीं से बाइकआउट हो जाएंगे। allahabad University का ये नियम होता है, ठीक है। तो allahabad University क्या करेगी, आपसे रजिस्ट्रेशन करवा लेगी, कोर्स चूज करवा लेगी, उसके बाद आप ये रजिस्ट्रेशन पोर्टल क्लोज कर देगी। फिर आपका क्या होगा, कट ऑफ वो जारी करेगी allahabad University, और उस कट ऑफ रेंज में आप आओगे तो आगे के प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर पाओगे, ठीक है। सो ये प्रोसेस होता है allahabad University का। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि रजिस्ट्रेशन करने की लास्ट डेट, बेसिक रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट 5 अगस्त है, और चॉइस फिलिंग और जो आपका ये फी पेमेंट है उसकी लास्ट डेट आपकी 12 अगस्त तक है, ठीक है। 12 अगस्त तक आप अपनी चॉइस फिलिंग और फी पेमेंट कर सकते हो। इसके बाद आपका कोई काम नहीं रहेगा। इसके बाद वो कट ऑफ जारी करेंगे, कट ऑफ में आप आओगे तो उसके बाद आगे की प्रोसेस होगी। फिलहाल allahabad University का इतना सा है, ठीक है। आई होप आपको बात समझ में आ गई होगी। सिमिलरली बीएचयू की भी प्रेफरेंस लिस्ट जारी कर दी गई है, मैंने इस वीडियो में बताई है, आप एक बार ये वीडियो जरूर देखो अगर आप बीएचयू में पार्टिसिपेट कर रहे हो, लिंक आपको लास्ट में मिलेगा, ठीक है। और भी कोई दिक्कत कोई परेशानी है, mention in the comment section, I am ready to help. Bye, take care.